Good morning my dear friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, अब बारिश हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में बंद हो गई है, लेकिन मौसम जो है बिल्कुल थोड़ी सी बादल छाए हुए हैं और इस समय मौसम काफ़ी अच्छा है, December का महीना है और आज मैं बताऊंगी December के महीने में फास्ट ग्रो होने वाले प्लांट भी बताऊंगी और ऐसे कौन-कौन से और भी प्लांट है जिनको हम कटिंग से बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं।
कुछ भी बोलती है। नहीं बोल रही बेटा झूठ। मैं झूठ नहीं बोलती जोजवा। जोजवा मैं बोल रही मार दूँगा गुस्सा।
मौसम अच्छा है और कटिंग लगाने के लिए आप तैयार हो जाइए फ्रेंड्स, और फटाफट आपको यदि ये कटिंग मिलती है तो लगा लीजिए और फ्री का एक बहुत ही खूबसूरत गार्डन आप जो है तैयार कर सकते हैं। हिबिस्कस में मेरे गार्डन में बहुत अच्छी फ्लावरिंग मैं काफ़ी दिनों से दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मुझे मिल रहा है। और गार्डन तो अच्छा तभी लगता है फ्रेंड्स जब उनमें फ्लावर खिलते हैं। प्लांट में जब फ्लावर खिलते हैं ना तो मन को बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है, मुझे तो मिलती है। और काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। winter गार्डन अभी मेरे गार्डन में कहा जाए winter के फ्लावर अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं फ्लावरिंग करना। जैसे ही winter के प्लांट फ्लावरिंग करेंगे ना तो गार्डन बहुत ही खूबसूरत लगेगा, बहुत प्यारा लगेगा। कुछ फ्लावर जो खिले हैं उनको मैं दिखा देती हूँ। हमेशा कोशिश यही रहती है फ्रेंड्स कि मेरे गार्डन की कोई भी अपडेट हो मैं आप लोग से ज़रूर शेयर करूँ और कोई भी फ्लावर्स यदि खिलते हैं तो आपको ज़रूर दिखाऊं। तो देखिए टिकोमा कितने प्यारे प्यारे से टिकोमा में फ्लावर आ रहे हैं और कलियां तो देखते ही बनती है। ये गुलाब है, देखिए हमेशा मैं कहती हूँ मेरे गार्डन में गुलाब जो है अच्छे से ग्रोथ नहीं कर पाता, लेकिन ये वाला जो प्लांट है वो बेचारा हमेशा एक फ्लावर देता ही रहता है। ये है एस्टर का प्लांट। एस्टर में आज फ्लावरिंग स्टार्ट हुई है, पिंक और वाइट कलर के फ्लावर आए हैं। एक और देखिए फ्लावर कितना खूबसूरत फ्लावर है। हिबिस्कस की एक दो फ्लावर कल के हैं, उसको मैं हटा देती हूँ। और कितने खूबसूरत लगते हैं हिबिस्कस के फ्लावर, तो काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी बिग साइज़ के होते हैं, बहुत ही सुंदर होते हैं। और जहाँ भी आपको यदि कम प्राइस में मिलते हैं फ्रेंड्स तो फटाफट ले ले लीजिए नर्सरी से। ये प्लांट हमेशा आपके पास बना रहता है, थोड़ी सी ही सावधानी बरतनी है, बाकी काफ़ी हार्डी प्लांट होता है। तो ये मेरा गार्डन है, देखिए कुछ आपको दिखा देती हूँ किस तरह से मैंने यहाँ का अपना जितने भी मेरे पॉट हैं उनको स्टैंड को मैंने किस तरह से रखा है। और अब तो अच्छा लग रहा है गार्डन, आप लोग बताइएगा मेरा गार्डन आप लोग को कैसा रखता लगता है। और चलिए आज अपने टॉपिक पर आते हैं कि आज मैं आपको क्या-क्या प्लांट है जिनकी मैं आपको अपडेट भी दिखाऊंगी और साथ में बताऊंगी कि कौन-कौन से ऐसे प्लांट हैं जिनको आप December के मंथ में कटिंग से बहुत ही आसानी से अपने घर पर तैयार कर सकते हैं। तो पहले मैं winter प्लांट बताती हूँ फ्रेंड्स। देखिए ये है रेक्स बिगोनिया और इसके फ्लावर कुछ इस तरह से आते हैं पिंक कलर के। रेक्स बिगोनिया को आप बहुत ही आसानी से कटिंग से तैयार कर सकते हैं। मेरे पास एक ही मदर प्लांट था, उसकी कटिंग लेकर मैंने बहुत सारे प्लांट बनाए थे, लेकिन बारिश की वजह से कुछ ख़राब भी हो गए और कुछ जो है ये भी प्लांट जो है मेरा कटिंग से ही लगा हुआ है। और इसके साइड में देखिए ये प्लांट, इसको भी मैंने कटिंग से ही तैयार किया है। और एक दो प्लांट की कटिंग चलिए मैं और आपको दिखाती हूँ।
तो रेक्स बिगोनिया को आप कटिंग से बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं अपने गार्डन में। देखिए यहाँ पर मैंने, मैं जब भी पिंचिंग करती हूँ ना तो कोई भी गमले में उसकी कटिंग लगा देती हूँ। यहाँ पर देखिए मेरे दो प्लांट तैयार हो गए हैं। मैं चाहूँ तो इसे डिवाइड करके दूसरे पॉट में शिफ्ट कर दूँगी और मेरा एक और नया प्लांट जो है तैयार हो जाएगा। और रेक्स बिगोनिया का ये वाला प्लांट मदर प्लांट है और इसमें अच्छे से फ्लावर्स खिले हैं। मैं दिखा देती हूँ कि किस तरह के इसमें फ्लावर आते हैं। उसमें तो कलियाँ थी और काफ़ी खूबसूरत लगते हैं और बहुत ही नाजुक होते हैं। देखिए बिल्कुल लाइट पिंक कलर का होता है इसका फ्लावर और काफ़ी नाजुक होता है, ऐसा लगता है जैसे छुएंगे तो टूट जाएगा। और इसकी
तो रेक्स बिगोनिया को आप बहुत ही आसानी से घर पर जो है कटिंग से तैयार कर सकते हैं। इसके लिए मिट्टी जो है एक भाग मिट्टी और एक भाग गार्डन की की मिट्टी और एक भाग जो है सेंड लीजिएगा। कोकोपीट में भी बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। नेक्स्ट प्लांट है वो है पिंक टागर। बहुत ही खूबसूरत इसमें देखिए इस तरह के पर्पल कलर के फ्लावर आते हैं, बहुत ही प्यारे और सबसे आसान कटिंग है। जिस तरह से कोलियस का मैं हमेशा कहती हूँ ना कि कटिंग बहुत जल्दी लग जाती है, उसी तरह से पिंक टागर की भी कटिंग देखिए कितनी छोटी सी कटिंग मैंने लगाई है और इसमें देखिए कलियाँ भी आ गई है। तो इस तरह के आप प्लांट चूज़ करिए, नर्सरी से ऐसे ही प्लांट लाइए और मैं अपडेट भी आपको दिखाते चलती हूँ। बहुत ही छोटे छोटे प्लांट है देखिए, वेस्ट मटेरियल में, किचन वेस्ट डिब्बों में मैंने लगाया है इस तरह से और इसकी देखिए ग्रोथ देखिए कितनी अच्छी है। ये सारे मैंने कटिंग से ही घर पर तैयार किए हैं इस तरह से। इसमें फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो गई है। तो पिंक टागर को भी आप दिसंबर के मंथ में बहुत ही आसानी से कटिंग से तैयार कर सकते हैं। मैंने ढेरों प्लांट तैयार किए हैं और फ्री के इतने सारे प्लांट मैंने बनाए हैं। एक प्लांट मुझे सिक्सटी का पड़ा था और देखिए लगभग पाँच से दस प्लांट मैंने तैयार कर लिए। नेक्स्ट प्लांट है वो है हमेलिया का प्लांट। हमेलिया भी कटिंग से बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। देखिए मैंने छोटी सी कटिंग लगाई थी और इसकी अपडेट भी आपको दिखा रही हूँ। डिस्पोजल ग्लासेस में मैंने लगाए हैं और इसकी रूट्स भी मैं दिखा देती फ्रेंड्स, लेकिन अभी मेरे पास पॉट की कमी है। अगर मैं इसे री ओपन ओपन करती हूँ यदि, तो ओपन करने में जड़ें जो है खुल जाएंगी और मेरा प्लांट ख़राब भी हो सकता है। मैं इस कारण से आपको जो है पूरा निकाल कर नहीं दिखा रही हूँ। ये एक हेज प्लांट है और इसको भी आप जो है कटिंग से आसानी से अपने घर पर तैयार कर सकते हैं। देखिए छोटे छोटे पॉट में मैंने इसकी कटिंग लगाई है। एक प्लांट मदर प्लांट था ये वाला और इसकी कटिंग लेकर मैंने चार पॉट तैयार किए हैं, चार से पाँच पॉट। छोटे छोटे पॉट में भी मैंने अभी और भी लगाया है। तो इसकी कटिंग आप बहुत ही इजीली दिसंबर के महीने में लगा सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है लालसा और लालसा की देखिए ग्रोथ कितनी है। देखिए मैंने गार्डन से बिल्कुल छोटी सी कटिंग लाई थी, कितनी छोटी कटिंग लाई थी वो भी मैं अभी आपको कट करके दिखाती हूँ। और उससे देखिए मेरा प्लांट कितना बुसी हो गया। लगभग इतनी देखिए तीन से चार इंच की कटिंग मैं लेकर आई थी। और जब भी कोई कटिंग लगाते हैं ना तो हमेशा उसके नीचे की दो पत्ती आप हटा दीजिए, क्योंकि वो नोड एरिया है और वहीं से जो हमारा कटिंग है वो जो है जड़ें बनाते हैं, तो वहीं से आपको लगाना है। ये पॉट मैंने कटिंग के लिए तैयार किया है, इसमें देखिए मैंने दो तीन कटिंग लगाई है, तो इसी में मैं बस इस तरह से लगा दूंगी। तो फ्रेंड्स यदि आप बिगनर्स हैं ना तो आप जो है कटिंग लगाने के समय जो है क्या ध्यान देना है आपको, आप एलोवेरा का इस्तेमाल करिएगा डीप करने के लिए, या हल्दी का, या फंगिसाइड पाउडर को जो है जो भी कटिंग लगाते हैं उसको डीप करके लगाइएगा।
नेक्स्ट प्लांट है देखिए यहाँ पर एग्लोनिमा। एग्लोनिमा भी कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है, तो इसकी भी कटिंग लेकर आप लगा सकते हैं। अभी मैंने जिसमें कटिंग लगाया है उसमें आप लोग को दिखाया है, एक कटिंग मेरी ग्रो हो गई है। एग्लोनिमा भी बहुत ही आसानी से कटिंग से ग्रो हो जाता है और बहुत सारे बेबी प्लांट भी निकालता है। December में इसकी कटिंग आप लगाइए, बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। तो कितना प्यारा लगता है जब हम कोई कटिंग से अपने घर पर प्लांट तैयार करते हैं। ये है देखिए सफलेरा प्लांट है, अम्ब्रेला प्लांट भी कहते हैं। ये वेरीगेटेड पत्तियों वाला है, एक जो है ग्रीन पत्तियों वाला भी आता है। इसकी भी कटिंग बहुत ही आसानी से लग जाती है। चार से पाँच इंच की टिप वाली कटिंग लीजिएगा और लगाइएगा, और अभी December में भी आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं। सिंगोनियम है फ्रेंड्स नेक्स्ट प्लांट। सिंगोनियम में मेरे पास दो तीन वैरायटी है और इसकी कटिंग मैं पिंक वाले की कटिंग ले लेती हूँ और उसे लगाकर आपको दिखाऊंगी। ये तो बहुत ही आसानी से लग जाती है सिंगोनियम की कटिंग। और सारी कटिंग जितनी भी मैं प्लांट की आज बताऊंगी उन सब की कटिंग लगाने के लिए आप अपने गार्डन की एक भाग मिट्टी और एक भाग रेत ले लीजिएगा। और अगर आप जल्दी ग्रो करना चाहते हैं तो एक भाग कोकोपीट और उसमें एक भाग रेत मिला लीजिएगा, उसमें कटिंग लगाइएगा, बहुत जल्दी जो है सक्सेस मिलेगी आपको। प्योर जो रेत बस है ना, रेत बस में भी लगा सकते हैं। सिर्फ रेत ले लीजिए, उसको पानी में अच्छे से भिगा दीजिए और उसमें कटिंग लगाइए। तो देखिए इस तरह से आप कटिंग मैंने ले ली है। और ये वाला जो मेरा पॉट है इसमें मैंने कटिंग के लिए ही मिक्सचर तैयार किया है, पॉटिंग मिक्स, इसी में मैं लगा देती हूँ इस तरह से। और मैंने अभी किसी चीज़ का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ मैं, न तो एलोवेरा न तो हल्दी और न ही फंगिसाइड पाउडर, क्योंकि बहुत आसानी से मेरी मिट्टी बहुत वेल ड्रेन बनती है और बहुत ईजिली ग्रो हो जाती है। तो सिंगोनियम की भी कटिंग आप बहुत आसानी से December के महीने में तैयार कर सकते हैं। कैलेंचू है, देखिए कैलेंचू की तो मैंने ढेर सारे प्लांट तैयार किए हैं और कुछ की अपडेट भी चलिए आपको मैं निकाल कर भी दिखा देती हूँ। अभी तक मैंने देखिए इसमें मैंने बहुत सारे प्लांट मैंने रहने दिया है, रिपोर्टिंग की थी मैं, तो इसकी अपडेट भी मैं आपको इसकी रूट्स भी निकाल कर दिखाती हूँ। ये प्लांट मुझे ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं, लगभग पंद्रह दिन हो रहे हैं या पंद्रह दिन भी नहीं हुए होंगे, दस ही दिन हुए हैं। तो इसकी रूटिंग देखिए, दस दिन में आपको कैलेंचो में इतनी रूटिंग मिलती है। और यदि आप कोकोपीट और रेत में लगाते हैं फ्रेंड्स तो इससे ज़्यादा आपको रूटिंग मिलेगी, इससे ज़्यादा जड़ें मिलेगी। और सिर्फ रेत में भी लगाएंगे ना तो भी उसमें बहुत जल्दी ग्रो होती है। तो इस तरह से कैलेंचो की कटिंग भी इस समय आप लगा सकते हैं, बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है और अपने घर पर ढेर सारे प्लांट आप तैयार कर सकते हैं। तो पिंक।